हाय फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि फ़ोनपे एप्लीकेशन में अपना कस्टम यूपीआई आईडी कैसे बना सकते हैं। गाइस, फ़ोनपे अगर आप बनाते हैं तो फ़ोनपे की तरफ से ऑटोमेटिक एक यूपीआई आईडी दिया जाता है, जिसमें रहता है कि आपका नंबर और उसके बाद at the rate Y B L. तो गाइज, आप अपना नेम प्लस में at the rate Y B L कैसे कर सकते हैं, यानी अपना कस्टम यूपीआई आईडी कैसे बना सकते हैं। तो चलिए देख सकते हैं, फ़ोनपे एप्लीकेशन ओपन करनी है। ओपन करने के बाद गाइज यहाँ पर आपको क्लिक कर लेना है ऊपर में। उसके बाद कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपको दिखाई देगा। यहाँ पर देखिए गाइज, यहाँ पर एट the rate लिखा हुआ है, यूपीआई आईडीज़ लिखा हुआ है। इस पर आपको सिंपली क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद गाइज देख सकते हैं मेरा जो अकाउंट है फ़ोनपे का, उसमें सिर्फ एक यूपीआई आईडी यहाँ पे बना हुआ है, जो कि मेरे, मेरा नंबर है, उसके बाद एट the rate है, उसके बाद लास्ट में वाई बी एल है। अब हम आप सभी को बताएंगे कि कस्टम यूपीआई आईडी कैसे बना सकते हैं। तो गाइज यहाँ पर देखिए, आपको मैं नीचे में दिख रहा है ऐड न्यू यूपीआई आईडी, तो इस पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद गाइज यहाँ पर देख सकते हैं इंटर यूपीआई आईडी। अब आपको जो भी रखना है, जैसे नेम और नेम के बाद कुछ भी रखना है, जैसे नेम है मान लिया जाए सूरज, सूरज, उसके बाद at the rate Y B L करते हैं तो देख सकते हैं ये अवेलेबल नहीं है, क्योंकि सूरज बहुत ना, नाम होता है तो लोग create कर लेते हैं और एक नाम से पहले create हो जाता है तो उसके बाद वो नाम से फिर नहीं बन सकता। उसके बाद इसमें और कुछ भी जोड़ सकते हैं, जैसे यहाँ पे ऐसे जोड़ दिए और देख सकते हैं गाइज ये यूपीआई आईडी अवेलेबल है, ये नेम अवेलेबल है। यहाँ पर देखिए ग्रीन टिक लग जाता है, यानी कि ये नेम अवेलेबल है। इसे आप अपना custom URL, custom UPI ID बना सकते हैं। तो नीचे में कंटिन्यू का ऑप्शन है, कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। उसके बाद गाइज देख सकते हैं मेरा जो नया यूआरएल है वो create हो जाता है। देखिए सो गाइज इस प्रकार से आप कस्टम यूआरएल यूपीआई आईडी बना सकते हैं। नीचे में देख सकते हैं इसे प्राइमरी भी आप कर सकते हैं और देख सकते हैं डिलीट भी इसे कर सकते हैं। चाहे तो यहाँ से आप डिलीट भी कर सकते हैं या चाहे तो आप यहाँ से प्राइमरी भी कर सकते हैं। तो गाइज इस प्रकार से आप काफ़ी आसानी से कस्टम यूपीआई आईडी create कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। Thank you.